कैलोरीमेट्री में दो टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, एक होता है चेंज इन टेम्परेचर वाला और एक होता है मेल्टिंग और फ्रीजिंग वाला, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पर व्हेन क्वेश्चन है पहला वाला, when 8000 joule of heat is given to 200 gram of copper at 20 degree Celsius, determine the final temperature. Specific heat of copper दिया हुआ है। तो अभी क्या करेंगे, यहाँ पर जो हीट दे रहे हैं उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा और फेज चेंज नहीं हो रहा है, स्टेट चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है। तो आपको लगाना है ये formula, Q is equal to M into C into delta T. Q क्या है, हीट, M है मास, C है स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी उस सब्सटेंस का, और डेल्टा टी है ये हीट लगाने से कितना चेंज होता है टेम्परेचर, ओके, वो है आपका डेल्टा टी। अभी इसको इस केस में Q दिया है 8000, तो ये मैंने लगाया 8000। अभी मास दिया है 200 ग्राम। अभी यहाँ एक आ, आपको ख्याल रखना है कि मास कभी केजी में कन्वर्ट करना पड़ता है, कभी नहीं भी करना पड़ता है, कभी ग्राम को केजी में, कभी केजी को ग्राम में, ये बहुत कन्फ्यूजन होता है। लेकिन आप हमेशा ध्यान दीजिए, करना है, चेंज करना है, कन्वर्ट करना है नहीं। तो ये ग्राम में है और इसका जो देखिए जो यूनिट दिया है ना, स्पेसिफिक कैपेसिटी कांस्टेंट वैल्यू, देखिए ये पर ग्राम में दिया, यानी कि ये भी ग्राम में दिया हुआ है। जूल, जूल, तो जूल यहाँ भी है, यहाँ भी जूल है, तो इसलिए मैंने ये कन्वर्ट नहीं किया। अभी ग्राम, ये भी ग्राम, तो इसको भी कन्वर्ट नहीं करना आपको। यदि यहाँ पर केजी दिया रहेगा और यहाँ ग्राम दिया है तो पक्का आप इसको चेंज कर लीजिए, चेंज करना ही है आपको, नहीं तो आप मिस्टेक हो जाएगा। तो एक ही यूनिट में आप रखना है, बस यही इम्पोर्टेंट है। फिर सी ज़ीरो पॉइंट फोर हम लगा देंगे, हमने इस सेम देखा है कि कुछ कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और डेल्टा टी, इसमें काफ़ी दिक्कत होता है क्या लिखना है डेल्टा टी। तो इसमें क्या है, इनिशियल टेम्परेचर कितना है, फाइनल टेम्परेचर कितना है, उसका माइनस कर दीजिए, ठीक है, डिफरेंस ले लीजिए। अभी इसमें 20 डिग्री में हीट किया था, अभी बाद में कुछ फाइनल ज़्यादा टेम्परेचर हो जाएगा, बाद में हो सकता है 25, 30 डिग्री, 35 डिग्री ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पर लेट द फाइनल टेम्परेचर भी एक्स, तो मैंने एक्स लिया, आप टी भी ले सकते हैं। तो डेल्टा टी लिखने में थोड़ा दिक्कत होता है, तो क्या करना है, पहले 20 डिग्री सेल्सियस था, बाद में जाके एक्स हुआ, और यदि x माइनस ट्वेंटी करेंगे, ट्वेंटी माइनस एक्स करेंगे, ये कभी कन्फ्यूजन होता है। तो क्या करना है, ट्वेंटी डिग्री में हीट किया तो पक्का इसका टेम्परेचर ट्वेंटी से बड़ा होगा, थर्टी होगा। एग्जाम्पल ले लीजिए, तो ट्वेंटी से थर्टी जाएगा तो क्या करेंगे, थर्टी माइनस ट्वेंटी ले लेते हैं, थर्टी माइनस ट्वेंटी, तो थर्टी तो एग्जाम्पल है, एक्चुअली में एक्स है तो एक्स माइनस ट्वेंटी, तो यह है एक्स माइनस ट्वेंटी। फिर आप सॉल्व कर लीजिए, एट थाउजेंड, ये एट्टी, एक्स माइनस ट्वेंटी, ये इसको इधर लेके आइए, फिर आप सॉल्व कर दीजिए इसको, एट हंड्रेड आ गया, एक्स माइनस ट्वेंटी, फिर x is equal to hundred plus twenty, hundred twenty. तो ये आ गया फाइनल टेम्परेचर, यानी कि वो ट्वेंटी डिग्री से वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री तक जाएगा। तो जब भी टेम्परेचर चेंज होगा, इंक्रीज डिक्रीज जो भी है, तो आपको M C delta T formula लगाना। और यदि हीट कैपेसिटी दिया रहता है तो Q is equal to H T V, H delta T भी लगा सकते हैं, क्योंकि एच के बदले में एम सी होता है, एक ही है दोनों। तो क्वेश्चन इस तरह से है, how many grams of ice at minus fourteen degree Celsius are needed to cool 200 gram of water from 25 degree Celsius to 10 degree Celsius. अब specific heat capacity of ice दिया है, स्पेसिफिक लैटेंट हीट दिया है आइस का, और specific heat capacity of water का दिया है। तभी यहाँ पर जो आइस है उसको 200 ग्राम वाटर में मिलाना है, और वाटर का टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस है और आइस का है माइनस फोर्टीन। तो इससे पता चलता है कि आइस हीट गेन करेगा और वाटर लूज करेगा, क्योंकि हायर टेम्परेचर में। तो ये सबसे पहले समझना है कौन सा बॉडी हीट गेन करेगा, कौन सा लूज करेगा, वो आपको मालूम चलेगा इनिशियल टेम्परेचर के साथ। अभी आइस, अ, हीट गेन करेगा तो क्या-क्या प्रोसेस होगा, कहाँ तक गेन करेगा, मेल्ट होगा कि नहीं, मेल्ट होने के बाद फिर, अ, वाटर का टेम्परेचर बढ़ेगा कि नहीं, तो ये सब बहुत सारे पॉइंट आपको समझना पड़ता है।
तो इसके लिए आपको फिर ख्याल रखना है कि फाइनल टेम्परेचर क्या है, है ना। जैसे यहाँ पर देखिए 25 डिग्री से वाटर 10 डिग्री सेल्सियस में आ गया, तो इसका मतलब ये जो वाटर है जो आइस से बनेगा वो भी 10 डिग्री में आएगा, 10 डिग्री सेल्सियस में ही आएगा। तो फाइनल टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस होगा। तो अभी जब आइस हीट गेन करेगा तो किस किस प्रोसेस से हीट गेन करेगा, तो अभी यहाँ पर ये समझना है। देखिए इस बात को ध्यान दीजिए, Ice at minus fourteen degree Celsius जब हम हीट करेंगे या वाटर से वो हीट लेगा तो पहले क्या करेगा, आइस मेल्ट नहीं होगा। तो ये याद रखना है क्योंकि melting point of ice is zero degree Celsius. तो माइनस फोर्टीन से वो क्या करेगा, माइनस थर्टीन माइनस ट्वेल्व ऐसे करके ज़ीरो डिग्री तक आएगा। तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, चेंज इन टेम्परेचर हो रहा है, ठीक है, चेंज इन टेम्परेचर। तो जब भी टेम्परेचर चेंज होता है तो आप ये फार्मूला लगाइए, एम सी डेल्टा टी, ठीक है, मास निकालना है, सी दिया हुआ है, डेल्टा टी यहाँ से निकाल सकते हो। देखिए माइनस फोर्टीन से ज़ीरो, तो ज़ीरो माइनस माइनस फोर्टीन, तो फोर्टीन डिग्री चेंज हो गया। तो ये फार्मूला लगाना है। तो इसके आपको याद रखना है कि आइस है तो डायरेक्ट वो मेल्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं सोचना, ज़ीरो डिग्री में होगा तभी मेल्ट होगा, लेकिन नेगेटिव टेम्परेचर में है तो पहले वो ज़ीरो डिग्री तक आएगा, उसके लिए इतना हीट लगेगा, ये फार्मूला लगाना है। अभी आइस ज़ीरो डिग्री सेल्सियस में आ गया, अभी और भी हीट गेन करेगा क्योंकि ये वाटर का फाइनल टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस, तो आइस पूरा मेल्ट हो जाएगा इस। तो आइस जब मेल्ट होता है तो टेम्परेचर चेंज नहीं होता है, so there is no change in temperature during the change of state. तो ये zero degree Celsius zero degree Celsius में रहेगा, but ice will change into water. और इसमें देखिए ये जो फेस चेंज है यानी स्टेट चेंज हो रहा है, सॉलिड टू लिक्विड हो जा रहा है, यानी कि मेल्टिंग हो जा रहा है, तो मेल्टिंग के टाइम में ये एम एल लगाना है, Q is equal to M L, specific latent heat, mass into specific latent heat, ये लगाना है वैल्यू मास के साथ। तो हमेशा अभी यहाँ पर नया पॉइंट क्या है कि जब भी फ्रीजिंग होगा या मेल्टिंग होगा तो आपको ये फार्मूला लगाना है। वाटर फ्रीज होता है, कभी कोई क्वेश्चन आएगा तो उसमें भी Q is equal to M L, ice melt होगा तो Q is equal to M L, melt होगा जीरो डिग्री में तभी, लेकिन माइनस फोर्टीन से फिर डायरेक्ट जीरो में इसमें मेल्ट मत, इसमें Q is equal to M L directly नहीं लगेगा, पहले जीरो में आएगा फिर मेल्ट होगा, ये याद रखिए।
अभी देखिए वाटर जो आइस से बना है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस में। अभी ये जो वाटर है ना, ये 200 ग्राम वाटर नहीं है, ये वाटर है जो आइस से बना है, इसका मास हमें मालूम नहीं है, निकालना है। लेकिन ये वाटर अलग है, ये वाटर जो है आइस से बना है, ठीक है। आइस का जो मास होगा इसका भी वही मास होगा, मास चेंज नहीं होता है। तो ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, लेकिन फाइनल टेम्परेचर आना है दस, तो ये जो वाटर है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, ये फिर ज़ीरो से टेन तक जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर फिर चेंज इन टेम्परेचर हो रहा है, तो change in temperature means M C delta T, mass यही रहेगा, लेकिन सी किसका है, किसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर जैसे आइस का टेम्परेचर चेंज हो गया, तो ये आइस का वैल्यू लगाना, आइस का S S C, specific heat capacity ice, but here you see water का टेम्परेचर चेंज हो रहा है, कोई भी वाटर हो, ये देखिए ये लगाना है, तो इसलिए सी डैश लिया मैंने, इसमें सी मतलब ये वैल्यू, सी डैश मतलब ये वैल्यू, क्योंकि वाटर का टेम्परेचर चेंज हो रहा है। और उस समय कितना टेम्परेचर चेंज होगा, जीरो से लेके टेन, तो ten minus zero, ten degree change हो रहा है, तो याद रखना। अभी यहाँ पर zero to minus fourteen to zero, zero minus minus fourteen, तो फोर्टीन डिग्री चेंज हो रहा है, तो इसका डेल्टा टी, इसका डेल्टा टी भी अलग हो गया। इसमें सी हो गया वाटर है, क्योंकि वाटर का टेम्परेचर बढ़ रहा है, इसलिए वाटर का लगाइए। और इसमें आइस का गेन हो रहा है टेम्परेचर, तो आइस का सी लगाइए। तो ये है तरीका। तो अभी इतने स्टेप में आइस गेन करेगा हीट, तो इसका मतलब देखिए हीट गेन्ड बाय आइस क्या है, एम सी डेल्टा टी, कौन सा है ये स्टेप, प्लस एम एल ये स्टेप, फिर plus M C dash delta T dash, तो ये स्टेप। तो तीन स्टेप में हीट गेन करके वो टेन डिग्री सेल्सियस में आ रहा है। तो इसलिए इस अभी इसको आप पुट कर दीजिए वैल्यूज़। तो मास मालूम नहीं है कितना आइस हमें लेना है, वो एम रखिए। अभी एम कॉमन ले लिया मैंने यहाँ पर, है ना, ये एम कॉमन ले सकते हैं, C delta T plus L plus C dash delta T dash, ये ऐसे ले सकते हैं। तो सी कितना है, अभी ये वाला सी किसका है, आइस का है, आइस टू आइस मतलब आइस का लेना है, two point one, two point one. फिर कितना टेम्परेचर चेंज हुआ, zero minus minus fourteen, fourteen plus अभी एल, एल कितना है, ये भी दिया है three hundred thirty six, three hundred thirty six, देखिए three hundred thirty six, mass common चला गया, प्लस सी डैश, अभी ये सी डैश इसका है, वाटर का है, four point two into delta T dash, अभी इसका टेम्परेचर यहाँ इस, इस, इस सिचुएशन में, तो ये टेन डिग्री, तो ये टेन डिग्री लगा दिया। अभी इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर दीजिए, सिंप्लीफाई करना, तो क्या आ गया, M twenty nine point four plus three hundred thirty six four forty two, तो ये four hundred seven point four आ रहा है, ठीक है। अभी ये हो गया हीट गेन। अभी इतना सारा हीट गेन कहाँ से किया, क्योंकि जो 200 ग्राम है वाटर वो लूज कर रहा है, तो ये 200 ग्राम वाटर जो ये लूज कर रहा है, कैसे पता चला, देखिए 25 डिग्री टू 10 डिग्री आ गया। तो इसका मतलब जो वाटर है वो 25 डिग्री सेल्सियस में था, वो 10 डिग्री में आ गया। तो मतलब ये देखिए, तो इस केस में अभी 25 डिग्री 10 डिग्री सेल्सियस आ रहा है, तो इसका मतलब हो गया यहाँ पर ये एम सी डेल्टा टी ही लगेगा। अभी डबल टी डैश लिख देता हूँ, और C dash, C dash water है, चाहे ये वाटर हो वो वाटर सी एक ही रहेगा, लेकिन चेंज इन टेम्परेचर अलग हो गया सिचुएशन। तो अभी heat, heat gain, sorry heat lost by water कितना होगा, एम सी डेल्टा टी। ये एक ही स्टेप में हो रहा है, 25 टू 10 डायरेक्टली आ रहा है। आइस तीन स्टेप में हीट गेन कर रहा है और वाटर एक ही स्टेप में 25 टू 10। ओके, then ये फॉर्मूला लगाइए, हीट गेन्ड बाय, सॉरी यहाँ पर हीट लॉस्ट होना चाहिए, heat lost by water, heat lost by 200 gram water. तो कौन सा वाटर हीट लॉस्ट कर रहा है, 200 ग्राम जो ऑलरेडी 25 डिग्री सेल्सियस में। और यहाँ पर जो वाटर बना इससे कंफ्यूज नहीं होना, ये वाटर है, ये आइस जो मेल्ट होके आया, and this water is different. Okay, तो अभी एम सी डेल्टा टी क्यों लगाया है, because there is a change in temperature. तो मास है 200 ग्राम, अभी वैल्यू हम चेंज नहीं करेंगे, केजी में नहीं करेंगे, because the value of C is given in gram. ये बात मैं बताना भूल गया। देखिए यहाँ पर मास और ये सब वैल्यू सब ग्राम में दिए हैं, है ना, ग्राम में, तो इसलिए जो ग्राम दिया है वो ग्राम ही रखिए। यदि इसमें जूल पर केजी दिया है तो इसको चेंज कीजिए। अब इसमें मास नहीं दिया था, इसमें एम लिखा हमने, कोई प्रॉब्लम नहीं था। ओके, तो ये याद रखना है क्योंकि यूनिट चेंज करना जरूरी, सेम फॉर्म में लाना है। तो 200 ग्राम 4.2 जूल पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस, तो ग्राम ग्राम में नो नीड ऑफ चेंजिंग। अभी डेल्टा टी क्या है, नहीं ये वाटर पहले था 25, अभी आ गया 10 में, तो 25 माइनस 10। तो ये सबसे आप भूल जाइए, आप इस वाटर के ऊपर कंसंट्रेट कीजिए। ये वाटर पहले का था 10, 25, अभी आ गया 10, तो आपका हो गया 25 माइनस 10। तो इसको सॉल्व कीजिए तो 12,600 इसमें आ रहा है।
जूल, ये भी जूल है। अभी by the principle of calorimetry, calorimetry क्या बोलते हैं, heat lost is equal to heat gain. तो ये 407.4 M is equal to 12,600, तो ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, ये और ये। तो आपको M is equal to divide कीजिए तो ये आंसर आ रहा। तो इतना ग्राम आइस लेने से वो टेम्परेचर चेंज होगा। तो इस तरह से देखना। तो आप जब भी इस टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो ऐसे स्टेप लिखिए, क्या क्या हो रहा है, हाँ? क्या क्या हो रहा है। ये हीट गेंड वाले एक साइड लिखिए और हीट लॉस्ट वाले एक साइड लिखिए, और दोनों का कॉमन टेम्परेचर फाइनल टेम्परेचर में आ जाइए। तो ये तीन स्टेप में heat lost, heat gained sorry, and एक स्टेप में हीट लॉस्ट। तो सबको ऐड कीजिए और this is equal to this, जैसे आपका अननोन क्वांटिटी आ जाएगा। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना। Thank you.